जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आपका SSC MTS हवलदार का एग्जाम सेकेंड फेज का एग्जाम दोस्तों आपका स्टार्ट हो गया है, जो कि आपका 13 जून से स्टार्ट होना था। तो 13 जून का सभी शिफ्टों का आपका जो SSC MTS का एग्जाम है समाप्त हो गए हैं। प्रत्येक शिफ्ट में आपका 25 प्रश्न यानी कि तीन शिफ्ट में आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ है। तो टोटल मिला के आपका 75 प्रश्न आपके आज के टोटल शिफ्टों में पूछे गए हैं। तो जीके जीएस के सभी 75 प्रश्नों को देखेंगे विथ उसके उत्तर के साथ साथ में साथ आपके क्या संभावित प्रश्न अगले शिफ्ट में आ सकते हैं उन पर भी चर्चा करेंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। लेकिन चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर लेना है। इसका जो पीडीएफ है आपको कहाँ मिलेगा, टेलीग्राम पे दोस्तों मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। ठीक है, तो देखिए पहला जो प्रश्न आपसे पूछा गया था, ये प्रश्न दोस्तों आपका ए, मिक्स कर दिया गया है। अगर आपको शिफ्ट वाइज देखना है तो आप प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाकर देख सकते हैं वीडियो के सेक्शन में। ठीक है, तो देखिए पहला जो प्रश्न पूछा गया था आपका कि आज का हमारा है कि देव समाज का जो स्थापना है वो दोस्तों आपका कब हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन में आपका देव समाज का स्थापना का नाम भी दिया गया था, किनके द्वारा किया गया था, अग्निहोत्री के अग्निहोत्री जी के द्वारा किया गया था। पूछा गया था कब हुआ था। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा अठारह सौ सतासी। ठीक है, अठारह सौ सतासी में आपका देव समाज का जो स्थापना है किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था एससी एसटी का जो बिल है 2022 का किस राज्य में विधेयक को मंजूरी दिया गया है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या था, झारखंड था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, झारखंड हो जाएगा। ठीक है, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि शीश महल पंजाब में किसने बनवाया था। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा नरिंदर सिंह। ठीक है, नरिंदर सिंह दोस्तों आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स वो आपका टेंसिल स्ट्रेस किस प्रकार के स्ट्रेस का उदाहरण है, तो लॉन्गिट्यूडनल आपका स्ट्रेस इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था तमिल भाषा में मुवेंदर मुवेंदार का अर्थ क्या होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो तमिल भाषा में जो मुवेंदार है उसका जो अर्थ होता है वो दोस्तों आपका तीन मुखिया होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि जयंती कुमारेश किस वाद्य यंत्र से संबंधित है। ठीक है, तो जयंती कुमारेश की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका वीणा से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर आपका वीणा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है where bees are lived called, तो इसका राइट आंसर आपका हाइव हो जाएगा। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि आर्य समाज का उद्देश्य क्या है, तो रिफॉर्मेशन ऑफ हिंदुज्म इसका इनका उद्देश्य था आर्य समाज का, तो राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा जो टैक्स है आपका पेपर टैक्स के अंतर्गत आता है, तो गिफ्ट एंड वेल्थ टैक्स आपका दोनों दिया गया था, ये आपका पेपर टैक्स का उदाहरण है।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था largest planet of our solar system, ठीक है, सबसे ज्यादा लार्जेस्ट बड़ा कौन सा सौरमंडल का ग्रह है? तो आपका जुपिटर यानी कि बृहस्पति हो जाएगा। सेकेंड में आपका क्या हो जाएगा? तो शनि ग्रह हो जाएगा। इसके अलावा सबसे छोटा ग्रह की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका बुध ग्रह हो जाएगा। सबसे चमकीला ग्रह की बात करेंगे तो ये आपका शुक्र ग्रह हो जाएगा, ठीक है, तो इसको भी आप याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था थायराइड जो ग्रंथि होता है कौन से यौगिक की कमी के कारण होता है? तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा आयोडीन हो जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया था सुपर बॉल किस देश में खेला जाता है? तो एरिजोना, अब एरिजोना एक अमेरिका का जगह का नाम है, वहीं पर दोस्तों आपका सुपर बॉल प्रतियोगिता आपका हाल ही में हुआ है। ऑप्शन में क्या दिया गया था वो जो लोग एग्जाम देकर आ रहे हैं वो देख रहे हैं तो जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल के पूरब में कौन सा देश है? तो बांग्लादेश, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा राइट आंसर। बांग्लादेश के साथ जो भारत का जो सीमा है सबसे ज्यादा लगता है, कुल आपका 4000 कुछ किलोमीटर जो सीमा है आपका बांग्लादेश के साथ लगता है सबसे ज्यादा। सबसे कम आपका अफगानिस्तान के साथ लगता है 104 किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कोयला का जो उत्पादन है किस राज्य में नहीं होता है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए गए थे, छत्तीसगढ़ दिए गए थे, झारखंड दिए गए थे, उड़ीसा दिया गया था, गुजरात दिया गया था। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा गुजरात हो जाएगा, ठीक है। कोयला का जो उत्पादन है छत्तीसगढ़ में होता है, झारखंड में भी होता है, उड़ीसा में भी होता है, लेकिन गुजरात में आपका छत एक कोयला का उत्पादन है जो कि नहीं होता है, ठीक है। इसके अलावा कोयला का सबसे ज़्यादा जो उत्पादन है वो दोस्तों आपका छत्तीसगढ़ में होता है अभी वर्तमान समय में, ठीक है। पहले आपका झारखंड में होता था लेकिन झारखंड को छत्तीसगढ़ ने पछाड़ दिया है। तो अब अगर पूछ दिया जाए आपसे तो झारखंड को ही आपको क्लिक करके आना है, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़े फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको बता दें कि SSC MTS का जो फर्स्ट फेज का जो आपका एग्जाम हुआ था तकरीबन उनचालीस शिफ्टों में, ठीक है, 2 से 19 मई तक में, ठीक है। तो 2 से 19 मई तक के उनचालीस शिफ्टों में जो आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था उनमें लगभग 1000 प्रश्न जो कि पूछे गए थे, ठीक है। तो 1000 प्रश्नों का उत्तर विथ उसके एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ जो आपके एग्जाम में छपेंगे या एग्जाम से रिलेटेड होंगे उसके साथ एक पीडीएफ को तैयार किया गया है जो कि आपके आगामी एसएससी के सभी एग्जामों के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होने वाला है। शुल्क की बात करें तो बहुत ही न्यूनतम शुल्क मात्र बीस रुपये रखा गया है। इसे प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया गया है व्हाट्सअप चैट का, वहां से डायरेक्ट आ सकते हैं, नहीं तो व्हाट्सअप नंबर आपको सामने दिख रहा होगा nine nine seven three seven four one triple six, ठीक है। तो इसको भी सेव करके आप लोग यहाँ से जानकारी और ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो में अब आगे बढ़ते हैं। आपका ये पूछा गया था कि एस सोमनाथ है जो कि किसके अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं, या प्रश्न का लैंग्वेज कोई और होगा लेकिन इसका जो आंसर होगा वो आपका इसरो, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एस जो सोमनाथ है दोस्तों आपका इसरो के चेयरमैन नियुक्त किए गए थे। इसरो की बात करेंगे तो इसका जो फुल फॉर्म होता है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, ठीक है। ये एस सोमनाथ जी हैं जो कि आपका 14 जनवरी 2022 को ही अपना पदभार जो कि ग्रहण किए हैं। इसके अलावा इसरो की बात करेंगे तो इसका जो मुख्यालय है वो दोस्तों आपका कहाँ पर है, तो बंगलुरु में इसका मुख्यालय स्थित है और यह भारत की अग्रणी अंतरिक्ष अन्वेषण एजेंसी है, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे दोस्तों इसके गठन वर्ष का, तो इसरो का जो गठन है आपका उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। किस लिए हुआ था, तो ग्रहों की खोज, अंतरिक्ष विज्ञान अनुसंधान को आगे बढ़ाते हुए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के विकास और दोहन की दृष्टि से किया गया था, ठीक है। तो इन सभी फैक्ट्सों को आप याद रखिएगा। इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, इसरो हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको बता दें कि इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है दोस्तों वो आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से जाके ज्वाइन हो जाइएगा। टेलीग्राम पर पीडीएफ के अलावा क्यूजेस बहुत सारी जो अपडेटें होती हैं सबसे पहले आपको टेलीग्राम पर ही मिलती हैं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जाकर वहां से ज्वाइन हो जाइएगा। वहां पर जो पीडीएफ है आपको भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, अकबरनामा जो पुस्तक है उसकी रचना है जो किसने की थी, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो अकबरनामा की बात करेंगे तो इस पुस्तक की जो रचना है अबुल फजल जी के द्वारा किया गया था, तो इसका जो राइट आंसर है आपका अबुल फजल हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो प्रमुख पुस्तकें हैं उसके लेखक से संबंधित कुछ जो अति महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उसको हम लोग देख लेते हैं। पहला है आपका काद कादम्बरी, ठीक है। तो कादम्बरी के जो लेखक हैं वो दोस्तों आपका वाणभट्ट है, सभी को आप याद कर लीजिएगा। रामायण की बात करेंगे तो इसके जो रचयिता हैं आपके वाल्मीकि जी हैं। रामचरितमानस के रचयिता हैं आपके कौन हैं, तो तुलसीदास जी हैं। इसके अलावा शाहनामा किसकी प्रसिद्ध रचना है, तो शाहनामा की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका फिरदौसी की रचना है। हर्षचरित किसकी रचना है, तो हर्षचरित भी आपका वाणभट्ट का ही रचना है, हर्षचरित और आपका कादम्बरी। इसके अलावा अकबरनामा किसका है, ये आज, आज की शिफ्ट में पूछा गया है, तो अबुल फजल इसके रचयिता हैं। डिस्कवरी ऑफ इंडिया की बात करते हैं हम लोग, तो इसकी जो रचना है आपकी जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था। आनंद मठ जो पुस्तक है उसकी रचना है बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा किया गया है। एक पुस्तक है दास कैपिटल, उसके जो लेखक हैं वो दोस्तों आपका कार्ल मार्क्स हैं, ठीक है। इसके अलावा एक है भारत भारती किसकी रचना है, तो आपका मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। और हिंदी की महान रचना नीरजा किसकी रचयिता है, तो ये आपका महादेवी वर्मा जी का है। इसके अलावा कामिनी कामायनी की बात करेंगे तो जयशंकर प्रसाद, यामा पुस्तक की रचना की बात करेंगे तो महादेवी वर्मा, मदर के लेखक की बात करेंगे तो मैक्सिमम गोर्की और पंचतंत्र की पुस्तक की बात करेंगे तो विष्णु शर्मा एवं मैला आंचल पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है, तो फणीश्वर नाथ रेणु जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। तो ये सभी जो पुस्तकें हैं आपको पीडीएफ में शामिल किया कर दिया गया है, आप लोग जाकर एक बार वहां से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका केंद्रीय निर्वाचन आयोग, ठीक है। केंद्रीय निर्वाचन जो आयोग है वो आपका किस अनुच्छेद से संबंधित है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो इसका जो राइट आंसर आपका था वो आपका अनुच्छेद तीन दो चार, यानी कि अनुच्छेद तीन सौ चौबीस इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। केंद्रीय निर्वाचन आयोग की बात करेंगे तो भारतीय संविधान का जो भाग पंद्रह है, भाग पंद्रह में आपका अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उन्नीस तीन सौ उनतीस तक आपका केंद्रीय निर्वाचन आयोग का व्याख्या किया गया है। ये दोस्तों भारत में चुनाव कार्य को निष्पक्ष रूप से संपन्न कराने के लिए उत्तरदायी है। इसके अलावा इसके पास कौन कौन से चुनाव कराने का अधिकार है? तो संसद के चुनाव, संसद में दो सदन, लोकसभा, राज्यसभा दोनों का चुनाव करा सक कराने का अधिकार है। इसके अलावा राज्य का जो विधायिका होता है, जैसे कि विधानमंडल में आपका विधान परिषद, विधानसभा होते हैं, तो उसका भी चुनाव आपका यही कराता है। राष्ट्रपति का भी चुनाव आपका इसके केंद्रीय निर्वाचन आयोग के द्वारा ही कराया जाता है एवं उपराष्ट्रपति का भी चुनाव संपन्न कराने का जिम्मा इसे ही दिया गया है। ठीक है, इसके अलावा पंचायत मुखिया का जो चुनाव होता है वो दोस्तों आपका राज्य निर्वाचन आयोग कराता है, तो इस बात को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, छठ पूजा में किस देवता की पूजा किया जाता है? जो छठ पूजा की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका सूर्य भगवान की पूजा की जाती है, तो सूर्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा बात करेंगे छठ पूजा का, तो ये मुख्य रूप से बिहार और उत्तर प्रदेश के राज्यों में मनाया जाता है। ठीक है, इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन है आपका, लाइफ ऑफ पाई पुस्तक के लेखक कौन है? तो लाइफ ऑफ पाई जो पुस्तक है वो आपका यान मार्टेल के द्वारा लिखा गया है, तो इसका राइट आंसर आपका यान मार्टेल हो जाएगा। ठीक है, यान मार्टेल के द्वारा लिखी गई पुस्तक कनाडा का एक काल्पनिक साहस, साहसिक उपन्यास है। इस उपन्यास को 2001 में प्रकाशित किया गया था। ठीक है, यह उपन्यास एक लड़के के बारे में बताता है जिसने प्रशांत महासागर में एक जहाज की तबाही के बाद एक लाइफ बोट पर चढ़ एकर नाम का एक बंगाल टाइगर के साथ 227 दिन बिताए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पंथी जो नृत्य है वो आपका किस राज्य से संबंधित है? तो पंथी जो नृत्य है वो आपका छत्तीसगढ़ राज्य से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर आपका छत्तीसगढ़ हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा पंथी छत्तीसगढ़ का महत्वपूर्ण नृत्यों में से एक लोक नृत्य है। यह मुख्य रूप से छत्तीसगढ़ में सतनामी समुदाय के द्वारा किया जाता है, तो इसको भी आप अंडरलाइन कर लीजिएगा। किस समुदाय के द्वारा किया जाता है? तो सतनामी समुदाय के द्वारा। इसके अलावा छत्तीसगढ़ का अन्य जो महत्वपूर्ण लोक नृत्य है उसमें से आपका एक है सैला नृत्य, कर्मा नृत्य, सुआ नाच और गेंडी। ये सभी जो नृत्य है आपका छत्तीसगढ़ से ही संबंधित है। अगला अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भूरा शैवाल का नाम क्या है? भूरा शैवाल से संबंधित पूछा गया था किस वर्ग के में आता है, तो जो भूरा शैवाल है आपका फियोफाइसी वर्ग से संबंधित है, तो फियोफाइसी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा लाल शैवाल, भूरे शैवाल और हरे शैवाल में कुछ अंतर को देखें तो आपका जो लाल शैवाल है उसको आपका रेडोफाइसी वर्ग से संबंधित है, भूरा शैवाल जैसा कि अभी हमने बताया फियोफाइसी वर्ग से संबंधित है, और हरा जो शैवाल है वो आपका क्लोरोफाइसी वर्ग से संबंधित है। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि 2011 के जनगणना के अनुसार पुरुष की साक्षरता दर कितना है पूरे भारतवर्ष में, ये आपको बताना था।
तो इसका जो राइट आंसर है आपका बिरासी पॉइंट वन फोर प्रतिशत, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देश में देश में साक्षरता दर की बात करेंगे ओवरऑल महिलाएं पुरुष, तो ओवरऑल आपका चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत साक्षरता दर है, लेकिन पुरुष के लिए आपका बिरासी पॉइंट वन फोर प्रतिशत था और महिलाओं की बात करेंगे तो साक्षरता दर आपका पैंसठ पॉइंट फोर सिक्स प्रतिशत था, ठीक है। इसके अलावा शीर्ष स्थान की बात करेंगे, किस राज्य का साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है, तो केरल राज्य का जो साक्षरता दर है आपका 93.91 प्रतिशत के साथ पूरे भारतवर्ष में जो आपका साक्षरता में सबसे आगे है, ठीक है। केरल के बाद आपका दो राज्य, दो और केंद्र शासित प्रदेश की बात करेंगे तो केरल के बाद आपका लक्षद्वीप है, इसके बाद आपका मिजोरम आपका साक्षरता दर में सेकेंड और थर्ड स्थान पे काबिज है। इसके अलावा सबसे निम्न स्थान पर कौन है, तो सबसे निम्न स्थान पे आपका बिहार है, इसके बाद आपका अरुणाचल प्रदेश है, इसके बाद आपका राजस्थान है, ठीक है। तो सबसे नीचे से बिहार फर्स्ट है, फिर सेकेंड आपका अरुणाचल प्रदेश है और आपका थर्ड है राजस्थान, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था जलोढ़ मिट्टी के बारे में कि जलोढ़ जो मिट्टी है वो आपका किस रंग का होता है। तो जलोढ़ मिट्टी की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका हल्का धूसर, ठीक है, हल्का धूसर रंग का होता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, हल्का धूसर हो जाएगा। इसके अलावा रेगुर मिट्टी के बारे में बात करें तो रेगुर मिट्टी को दोस्तों आपका काली मिट्टी के नाम से जाना जाता है, ये प्रश्न आपका पूछा जा चुका है। इसके अलावा लेटराइट मिट्टी की बात करेंगे तो लाल से पीले रंग का होता है लेटराइट मिट्टी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो बड़कार जो नदी है, बराकर नदी, वो आपका किस नदी की सहायक नदी है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ये आपका दामोदर नदी हो जाएगा, ठीक है। जो बराकर नदी है भारत के झारखंड और पश्चिम बंगाल राज्यों में बहने वाली नदी है, जो कि आपका किसकी उप नदी है या सहायक नदी है, तो दामोदर नदी की सहायक नदी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आपका दामोदर नदी हो जाएगा। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है बुद्ध किस गणराज्य से संबंधित है। चार गणराज्य के नाम आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर दिए गए थे, तो उसका जो राइट आंसर आपका था शाक्य गणराज्य हो जाएगा, ठीक है। गौतम बुद्ध की बात करेंगे तो शाक्य गणराज्य से संबंधित है। इसके अलावा गौतम बुद्ध की बात करेंगे तो इनका जो जन्म है आपका कब हुआ था, तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था, तो शाक्य गणराज्य का ही राजधानी था कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी एक गांव में, जो कि अब नेपाल में पड़ता है, हुआ था, ठीक है। इसके अलावा भगवान महावीर स्वामी की बात करेंगे तो भगवान महावीर स्वामी भी और गौतम बुद्ध दोनों एक ही दोनों एक ही महाजनपद से संबंधित थे, जो कि आपका वज्जी महाजनपद था, ठीक है। इसके अलावा महावीर स्वामी का जन्म आपका पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हुआ था और गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। इनका जो जन्म है कुंडग्राम में हुआ था, उनका जन्म आपका लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है। इसके अलावा वज्जी महाजनपद का राजधानी भी बहुत बार आपसे पूछा जा चुका है, तो वज्जी महाजनपद की जो राजधानी है आपका वैशाली, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा आपका गौतम बुद्ध के जो पिता थे शाक्य गण के प्रमुख थे और शाक्य गणराज वज्जी गणराज के आठ गणराज्यों में से एक था, ठीक है। इसके अलावा वज्जी महाजनपद की बात करेंगे तो भारत प्राचीन भारत में सोलह महाजनपदों का जो जिक्र है आप लोग सुनते हैं पढ़ते हैं, वो उसी में से आपका वज्जी महाजनपद था जिसकी राजधानी वैशाली था।
इसके अलावा मगध सबसे शक्तिशाली महाजनपद था आपका सोलह महाजनपदों में, जिसकी राजधानी आपका गिरिव्रज था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक कौन है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका जो राइट आंसर है आपका क्या हो जाएगा, किरण बेदी, ठीक है। किरण बेदी दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक है। किरण बेदी की बात करेंगे तो यह आपका पहली महिला आईपीएस थी। इसके अलावा ये पुडुचेरी की चौबीसवीं उपराज्यपाल के रूप में भी कार्य कर चुकी हैं, ठीक है। तो आपका पुडुचेरी के चौबीसवें जो उपराज्यपाल के रूप में लगभग पाँच वर्षों की सेवा की जमीनी वास्तविकताओं के आधार पर किरण बेदी ने फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के में शासन की अपनी यात्रा को लिखा है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित है, तो साक्षी मलिक की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका कुश्ती से संबंधित है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा आपका, कुश्ती हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा साक्षी मलिक भारतीय पहलवान है जिन्होंने 2016 में ओलंपिक में कुश्ती में कांस्य पदक जीती है। इसके अलावा 2014 के राष्ट्रमंडल खेलों में साक्षी मलिक ने रजत पदक जीता है। इसके अलावा साक्षी मलिक की बात करेंगे तो पहली भारतीय महिला पहलवान थी जिन्होंने रियो 2016 ओलंपिक में पदक जीता था, ठीक है। इसके अलावा 2016 में ही इन्होंने राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है और 2017 में इन्हें आपका पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है। इसके अलावा मुक्केबाजी से स-, ए, कुछ वेट लिफ्टिंग से संबंधित कुछ और खिलाड़ी के देखें तो कुंजरानी देवी, कर्णम मल्लेश्वरी, ललिता पोली, भारती सिंह, नीलम सेठी लक्ष्मी और शेखम मीराबाई चानू, ठीक है। ये सभी जो संबंधित खिलाड़ी हैं आपका किससे है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, वेट लिफ्टिंग हो जाएगा। शूटिंग से संबंधित कुछ खिलाड़ी को देखें तो अभिनव बिंद्रा जी हैं, राज्यवर्धन सिंह राठौर है, विजय कुमार हैं और अंजलि भागवत जी हैं, ये सभी आपका शूटिंग से संबंधित है। इसके अलावा मुक्केबाजी से संबंधित कुछ खिलाड़ी की दाव देखें तो आपके मैक, ए, मैक मैरीकॉम है, विजेंद्र सिंह है, लेशराम सरिता देवी है, देवेंद्र सिंह है, हवा सिंह है और अखिल कुमार, ये सभी आपके किससे संबंधित है, तो मुक्केबाजी से आपका संबंधित खिलाड़ी हैं। एक क्वेश्चन और आपका आया था फ्रेंड्स कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा सबसे बड़ा ग्रह ये दोस्तों आपका कौन सा है, तो बृहस्पति, ठीक है। बृहस्पति दोस्तों आपका सबसे बड़ा ग्रह है, जिसे कि आपका अंग्रेजी में जुपिटर भी कहते हैं, ठीक है। तो जुपिटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा सबसे छोटा ग्रह की बात करेंगे तो सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तो ये तो आपका बड़ा ग्रह आया था। छोटा ग्रह की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका कौन है, तो बुध ग्रह है, ठीक है। बुध ग्रह आपका सबसे छोटा ग्रह है। इसके अलावा जुपिटर की हम लोग जब बात करते हैं तो सूर्य से या सूर्य की दूरी से ये आपका पांचवा ग्रह है, इसको भी आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा छोटा ग्रह हो गया। दूसरा सबसे बड़ा ग्रह की बात करेंगे, दूसरा, ठीक है, सबसे बड़ा तो हो गया, लेकिन दूसरा की जब बात करते हैं तो दूसरा आपका सबसे बड़ा जो ग्रह है आपका शनि है और सूर्य से छठा ग्रह है, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे आपका सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है, तो सबसे चमकीला जो ग्रह हो जाएगा दोस्तों, सबसे चमकीला वो दोस्तों आपका शुक्र ग्रह हो जाएगा, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं। तो सबसे चमकीला आपका शुक्र ग्रह हो जाएगा, इसे पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है, पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है। तो ये आपका शुक्र ग्रह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसको भी आप याद रख लीजिएगा।
एक क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि मधुमक्खी के घर को क्या कहते हैं, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन में क्या आया था इसका तो अभी अनुमान नहीं लगा सकते हैं क्योंकि स्टूडेंट के द्वारा ऑप्शन बता ही नहीं गए हैं। तो आपका मधुमक्खी के घर को क्या कहते हैं, तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका छत्ता, ठीक है। छत्ते आपके ऑप्शन में होंगे तो राइट आंसर हो जाएगा, जिसे कि आमतौर पर घोंसला भी कहा जाता है, ठीक है। तो बताइएगा आपके ऑप्शन में क्या था, ठीक है। तो मधुमक्खी से संबंधित आपका आया था कि मधुमक्खी के घर को आपका क्या कहते हैं, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि कुमार गुप्त के बाद आपका शासक कौन बना था, ठीक है। एक स्टूडेंट बोल रहे थे कुमार गुप्त के, कुमार गुप्त प्रथम के पिता का नाम आया था, कोई बोल रहा, एक स्टूडेंट बोल रहे थे कि कुमार गुप्त के बाद शासक कौन बना था। अंततः आपका जो क्वेश्चन है 99% आपका क्वेश्चन ये आया था कि कुमार गुप्त के बाद आपका शासक कौन बना था, ठीक है। तो कुमार गुप्त के बाद कुमार गुप्त का एक पुत्र हुआ था दोस्तों आपका स्कंद गुप्त, जो कि आपकी उसके बाद गुप्त साम्राज्य का क्या बना था, सम्राट बना था, ठीक है। तो आपका क्या राइट आंसर हो जाएगा, आपका स्कंद, स्कंद गुप्त, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा हम लोग कुमार गुप्त की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो कुमार गुप्त आपका बता दें 413 से 455 ईस्वी तक आपका गुप्त साम्राज्य का शासन, ए, शासन किया था, ठीक है। इसके साथ साथ कुमार गुप्त के बारे में बताया तो ये किसका बेटा था, तो ये आपका चंद्रगुप्त द्वितीय और रानी ध्रुव देवी का ये पुत्र था, ठीक है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय का आपका कौन पुत्र था, कुमार गुप्त प्रथम, ठीक है। इसके बाद इसके साथ ही साथ गुप्त साम्राज्य का थोड़ा सा हम परिचय दें तो गुप्त साम्राज्य की बात करेंगे फ्रेंड्स। तो गुप्त साम्राज्य का जो स्थापना है वह किसने किया था, तो दोस्तों आपका किया था श्रीगुप्त ने, ठीक है। गुप्त साम्राज्य का स्थापना किसने किया था, तो आपका श्रीगुप्त ने किया था। श्रीगुप्त के बाद दोस्तों आपका कौन आया था, तो ये दोस्तों आपका आया था घटोत्कच गुप्त, ठीक है। घटोत्कच गुप्त आया था। ये दोनों जो शासक था दोस्तों आपको बता दें, दोनों शासक था जो कि स्वतंत्र रूप से आपका नहीं था, किसी के अधीन ये कार्य कर रहे थे, ठीक है। इसके बाद आपका घटोत्कच पुत्र के बाद आपका आता है स्वतंत्र शासक चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम दोस्तों आपका घटोत्कच पुत्र ए गुप्त के बाद आपका शासक बनता है। ये गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक भी आपका चंद्रगुप्त प्रथम को ही कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपका आता है कौन, इसके बाद आपका आता है समुद्रगुप्त। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद समुद्रगुप्त के बाद आपका आता है रामगुप्त। रामगुप्त के बाद दोस्तों आपका आता है चंद्रगुप्त द्वितीय, जो कि दोस्तों आपका गुप्त वंश का शक्तिशाली शासक होता है। और गुप्त वाल का, गुप्त काल का जो स्वर्ण युग है आपका चंद्रगुप्त द्वितीय के काल को ही कहा जाता है। और जो चीनी यात्री फाह्यान था, ठीक है, चीनी यात्री जो फाह्यान था इसी के शासन काल में आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के शासन काल में, ठीक है। फिर चंद्रगुप्त द्वितीय के बाद दोस्तों आपका शासक बनता है कौन, यही आपका कुमारगुप्त प्रथम, जिसके बारे में हम लोगों ने भी डिस्कस किया है। इसके अलावा कुमारगुप्त प्रथम के बारे में बात करेंगे तो नालंदा जो विश्वविद्यालय है बिहार में, उसके संस्थापक कौन था, तो आपका कुमारगुप्त प्रथम था। इसका जो उपाधि है महेंद्र द्वितीय, इसका उपाधि ग्रहण किया था। इसके अलावा कुमारगुप्त के बाद आपका आता है स्कंदगुप्त, जो कि आपका गुप्त वंश का अंतिम शासक होता है। हुनों का आक्रमण आपका इसी के शासनकाल में होता है और इसका जो उपाधि आपका कर्मादित्य है, ठीक है। तो ये गुप्त वंश के बारे में कुछ आपका इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया आपका अली अकबर खान हैं जो कि किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं।
तो अली अकबर खां की बात करेंगे तो ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सरोद, ठीक है, सरोद ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। सरोद की बात करेंगे तो मुख्य रूप से हिंदुस्तानी संगीत में इस्तेमाल किया जाने वाला एक वाद्य यंत्र है। अली अकबर खान मेहर घराने के हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार थे। इसके अलावा उन्होंने उन्नीस सौ छप्पन में कलकत्ता में संगीत विद्यालय, उन्नीस सौ सड़सठ में अली अकबर संगीत विद्यालय की स्थापना भी की थी, ठीक है। इसके अलावा एक क्वेश्चन आपका आया था, टाइफून जो आंधी है आपका, उसकी उत्पत्ति आपका किस देश से हुआ था, ठीक है, किस देश में आपका, किस देश से होता है। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए थे, पहला इंडिया, ब्राजील, जापान, एक और कोई होगा अमेरिका या पाकिस्तान, जो भी हो। इसका जो राइट आंसर आपका हो जाना है वो आपका क्या हो जाना है, जापान हो जाना है, ठीक है। टाइफून की बात करेंगे तो ये आपका उष्ण कटिबंधीय चक्रवात है जो कि प्रशांत महासागर के उत्तरी पश्चिमी भाग में होता है, ठीक है। इसके अलावा ये विनाशकारी प्रकृति के होता है और ये जापान, चीन, फिलीपींस आदि के तटों पर पाए जाते हैं। तो ऑप्शन में आपका जापान दिया गया था जो कि बिल्कुल राइट आंसर था, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, लिटमस विलयन का रंग क्या होता है जब यह न तो अम्लीय होता है और न क्षारीय होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ठीक है। तो आपको बता दें, जब लिटमस, जब लिटमस जो विलयन है जब आपका अम्लीय नहीं होता है, जब क्षारीय नहीं होता है, तो उसका जो रंग है आपका बैंगनी रंग का होता है। तो राइट आंसर आपका बैंगनी हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा लिटमस घोल आमतौर पर बैंगनी रंग का होता है। लिटमस का घोल लाइकेंस से निकाला जाता है और यह पौधे थैलोफाइटा वर्ग के होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें तो नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले लिटमस विलयन का उपयोग विलयन की अम्लीय और क्षारीय प्रकृति को निर्धारित करने के लिए एक संकेतक के रूप में किया जाता है। इसके अलावा आसुत जल में इसका जो मोवे बैंगनी रंग का हो जाता है और अम्लीय विलयन में डालने पर यह आपका लाल हो जाता है। तो ये आपका कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो कि आपको पीडीएफ में शामिल कर दिया गया है, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। एक क्वेश्चन पूछा गया, नाडा का पूर्ण रूप क्या होता है? तो नाडा का मतलब क्या होता है? नाडा का मतलब होता है national anti anti doping agency, ठीक है। क्या होता है? नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी दोस्तों आपका होता है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, इसका फुल फॉर्म ही आपसे पूछा गया था। ये सरकार के द्वारा 24 नवंबर 2005 को स्थापित किया गया था, एक स्वतंत्र डोपिंग रोधी संगठन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ें तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किसे हराया था? तो आपको बताते चलें कि पानीपत का जो प्रथम युद्ध है आपका 1526, ठीक है, 1526 ईस्वी में हुआ था। डेट डेट की बात करेंगे तो इक्कीस अप्रैल को हुआ था। दिल्ली का सुल्तान था कौन उस समय? इब्राहिम लोदी था और बाबर के बीच हुआ था। तो बाबर किसको हराया होगा? तो इब्राहिम लोदी को हराया होगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? इब्राहिम लोदी हो जाएगा। ये पानीपत का प्रथम युद्ध आपका फर्स्ट शिफ्ट में भी देखने को मिला था। तो पानीपत का प्रथम युद्ध तो आपका दो बार पूछ दिया गया है आज। तो पानीपत के द्वितीय युद्ध की चर्चा कर लेते हैं हम लोग। तो ये कब हुआ था? तो आप लोग बताते चलिएगा कि पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था। तो पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। पंद्रह सौ छप्पन में किसके किसके बीच हुआ था? अकबर और हेमू के बीच हुआ था। पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में ही अकबर आपका दिल्ली का ए, मुगल सम्राट का शासक बना था, उसी समय आपका युद्ध हुआ था। तृतीय युद्ध की बात करेंगे तो ये आपका सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। अहमद शाह अब्दाली और आपका मराठा सेनाओं के बीच युद्ध लड़ा गया था। तो इन सभी युद्धों को आप एक बार याद कर लीजिएगा। इसके अलावा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, गणेश रथ मंदिर है जो कि आपका किस राज्य में स्थित है? तो महाबलीपुरम इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन में भी दिया गया था। गणेश रथ कांचीपुरम जिले तमिलनाडु भारत में एक मंदिर है। यह दस रथों या रथों में से एक है जो कि उन्नीस सौ चौरासी से यूनेस्को के द्वारा अंकित विश्व धरोहर स्थल महाबलीपुरम में पल्लव काल के स्मारकों स्मारकों के समूह के भीतर गुलाबी ग्रेनाइट से उकेरा हुआ है। ठीक है, तो महाबलीपुरम ऑप्शन में आपका दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया था which is is thyroid synthesis. तो आपको बता दें कि थायराइड हार्मोन अमीनो एसिड टायरोसिन से प्राप्त होते हैं और टायरोसिन फिनोल रिंग्स के अनुक्रमिक आयोडीनेशन के माध्यम से संश्लेषित होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which institution is for badminton in India. तो badminton association of India B A I is the governing body of the badminton in India based in New Delhi and B A I is an association registered under the Societies Act. It was formed in 1934 and has been holding national level tournament in India since 1936। ठीक है, तो बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ओथेलो वाज रिटन बाय, यानी कि प्रसिद्ध नाटक नाटक एक पुस्तक है ओथेलो किसके द्वारा लिखा गया है? तो विलियम शेक्सपियर इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। Othello the tragedy of Othello Moor of Venice William Shakespeare की एक ट्रेजेडी है। माना जाता है कि इसे 1603 ईस्वी में लिखा गया था। यह बोकेशियो के एक अनुयायी सिस्को के द्वारा कैपिटानो मोरो एक मूरिश कैप्टन की कहानी पर आधारित है। ठीक है, इसके अलावा कुछ और पुस्तक हैं आपका बेन जॉनसन की स्टुअर्ट कॉट, लेब द बेगा की the new art of writing play और थॉमस मिड मिडलटन की फाइव प्ले। ठीक है, इन सभी पुस्तक को भी याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उत्तर प्रदेश की पह, पहला गवर्नर कौन थे? तो उत्तर प्रदेश के प्रथम गवर्नर की बात करेंगे तो सरोजनी नायडू इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सरोजनी नायडू आपका उत्तर प्रदेश के क्या थी? आपका फर्स्ट गवर्नर थी। फर्स्ट गवर्नर की बात करें तो फर्स्ट राज्यपाल आपका कौन थी? सरोजनी नायडू ही थी। ठीक है, इनका जो मृत्यु है आपको बता दें उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में आपका इनका जो मृत्यु है आपका राज्य भवन, उत्तर प्रदेश का जो राज्य भवन है वहीं पर दोस्तों आपका हो गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो डीप ओशन मिशन किस मंत्रालय से संबंधित है? ये दोस्तों आपका आया था। तो हाल ही में जो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा डीप ओशन मिशन, ठीक है, लॉन्च किया गया था। तो आपका राइट आंसर पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय हो जाएगा। डोम भारत सरकार की ब्लू इकोनॉमिक पहल का समर्थन करने हेतु एक मिशन मोड प्रोजेक्ट है। इससे पूर्व पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने ब्लू इकोनॉमिक पॉलिसी का मसौदा भी तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में साक्षरता मिशन कब शुरू हुआ था, यानी कि national literacy mission was founded in, ठीक है, तो it was setup in 1988। तो आपका उन्नीस इसका आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा with the approval of the cabinet is the independent and autonomous wing of the ministry of HRD, ठीक है, देन डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, ठीक है, आपका एचआरडी मिनिस्टर के द्वारा ये शुरू किया गया था 1988 में, अब आपका डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन का नाम हो गया है। इसके अलावा राष्ट्रीय साक्षरता मिशन एनएलएम को वर्ष 1988 में 15 से 35 वर्ष की आयु के सभी निरक्षर व्यक्तियों को कार्यात्मक साक्षरता प्रदान करने के उद्देश्य से शुरू किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो होली जो उत्सव है आपका क्यों मनाया जाता है, ये क्वेश्चन आपका आया था। तो होली उत्सव क्यों मनाया जाता है, ऑप्शन में आपका दिया गया था दुर्गा माता की जीत के लिए, बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए, ये वाला आपका सही था। होली का जो उत्सव है बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए मनाया जाता है फाल्गुन मास की पूर्णिमा के दिन, ठीक है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट जहां पर मिलते हैं उसे क्या कहते हैं, तो आपका नीलगिरी आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नीलगिरी की जो पहाड़ियाँ होती हैं पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन बिंदु है नीलगिरी पठार। इसके अलावा नीलगिरी पहाड़ी भारत के दक्षिण भाग में स्थित है और यह पर्वतमाला पश्चिमी घाट श्रृंखला का हिस्सा है। इसके अलावा नीलगिरी पर्वत श्रृंखला के कुछ हिस्से तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल में भी स्थित है। और नीलगिरी की सबसे ऊंची जो चोटी है डोडोबेटा है, जिसकी ऊंचाई लगभग 2633 मीटर है। नीलगिरी तमिल शब्द से लिया गया है, जिसमें नीलम का मतलब नीला है और गिरी का मतलब आपका क्या है, तो पहाड़ है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 1965 में पद्मश्री पुरस्कार है जो कि किसे मिला था। क्वेश्चन का लैंग्वेज और आपका होगा तो ऑप्शन में आपका बिरजू महाराज दिया गया था, साराभाई दिया गया था, यामुना कृष्णमूर्ति दी गई थी। तो आपको बता दें इसमें से इसका जो राइट आंसर है आपका मृणालिनी साराभाई हो जाएगा, ठीक है। मृणालिनी साराभाई की बात करेंगे तो ये आपका कथकली शास्त्रीय नृत्य से संबंधित प्रमुख कलाकार हैं। इसके अलावा आपका इन्हें उन्नीस सौ बिरानवे में पद्म भूषण, 1965 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था, ठीक है। इसके अलावा 1988 में केरल संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप भी इन्हें दिया गया है, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन पूछा गया था यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज के अंदर कौन आता है, ऑप्शन में आपका दिया गया था all citizen and non citizenship, all citizenship, only tax payer, only minister. ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑल सिटीजन, ठीक है। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की बात करेंगे तो means that is that the right to vote should be given to all adult citizens without the discrimination of caste, class, color, religion or gender. It is based on the inequality which is a basis basic principle of democracy, ठीक है। तो ऑल सिटीजनशिप आपका क्या है, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन देखिए और पता चल रहा है कांग्रेस से संबंधित आपका आया था आया था कि कांग्रेस का जो स्थापना है यानी कि आईएनसी, ठीक है, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना आपका कब हुआ था, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा वो आपका अठारह सौ पचासी ईस्वी हो जाएगा, ठीक है। अठारह सौ पचासी ईस्वी में आपका कांग्रेस का स्थापना हुआ था, कहाँ पर हुआ था, तो मुंबई में हुआ था। और इसके जो प्रथम अध्यक्ष से कौन थे, तो आपको बता दें बदरुद्दीन तैयबजी इसके प्रथम अध्यक्ष थे। इसका जो स्थापना है किसने किया था, तो इसकी स्थापना किए थे ए ओ ह्यूम, ठीक है, ओ ए ओ ह्यूम के द्वारा इसकी स्थापना किया गया था। इसका जो प्रथम अधिवेशन हुआ था आपका मुंबई में ही हुआ था, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में बहत्तर प्रतिनिधियों ने ये आपका इसमें भाग लिया था, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया था ज्वाइंट सेक्टर से रिलेटेड था कि ज्वाइंट सेक्टर, ठीक है, से क्या रिलेटेड है। ऑप्शन में आपका दिया गया था स्टील प्लांट दिया गया था, इसके अलावा मारुति दिया गया था, इंडियन एरोबिक्स दिया गया था, ठीक है। इस प्रकार करके ऑप्शन दिए गए थे, तो थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है, तो जैसे ही कंफ्यूजन दूर होगा आप लोग को इसका आंसर पीडीएफ में शामिल आप लोग कर देंगे, ठीक है। तो ये दोस्तों कुछ क्वेश्चन थे। इसके अलावा बात कर लेते हैं क्वेश्चन का लेवल क्या था आपका। तो इंग्लिश का जो पोर्शन आपका बताया जा रहा है आपका इजी टू मॉडरेट बताया जा रहा है, और तीन से जो चार प्रश्न है आपका टफ बताया जा रहा है, ये आपका इंग्लिश का, ठीक है। इसके अलावा जी की जी के जी एस के जो आपका सेकेंड शिफ्ट का आज का जो पोर्शन बताया जा रहा है वो आपका मॉडरेट टू हाई बताया जा रहा है। बस स्टूडेंट कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार क्वेश्चन ही क्या था वो दोस्तों आपका इजी था, बाकी आपका हार्ड आया था, ठीक है। एक आपका फार्मर बिल से भी कोई क्वेश्चन आपका आया था, फार्मर बिल 2021 से, तो ऑप्शन में बताइए, कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप लोग कि क्या क्वेश्चन आपका देखने को मिला था, ठीक है। पहला प्रश्न वो पूछा गया था आपका कि मिलाना सालमनी, ठीक है, मिलेना सालमनी को 2019 में कौन सा पद पद्म अवार्ड दिया गया था, ठीक है। 2019 में कौन सा पद्म अवार्ड दिया गया था, क्वेश्चन आपका पूछा गया था। कथकली जो डांसर है मिलेना सालमनी, 2019 में कौन सा अवार्ड दिया गया था, तो इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा पद्मश्री हो जाएगा, ठीक है, पद्मश्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद बात करेंगे ए, मिलेना सालमनी का, तो ये दोस्तों आपका कथकली नृत्य से संबंधित है। कथकली नृत्य कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है ये आपको मालूम होगा, ये आपका केरल का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है। इसके अलावा मिलेना सालमनी पेरिस में भारतीय नृत्य रूपों में से एक स्कूल सेंटर मंडप चलाती है और भारत सरकार ने प्रदर्शन कला के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए 2019 में उन्हें पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित किया था, ठीक है। इसके अलावा अगला जो क्वेश्चन है वो पूछा गया था आपका कि आरबीआई के जो पूर्व गवर्नर थे उर्जित पटेल, ठीक है, उन्हें हाल ही में क्या अपॉइंट किया गया है, मतलब क्या वो बने हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल को बीजिंग स्थित बहुपक्षीय वित्त पोषण संस्थान एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक यानी कि एआईआईबी का उपाध्यक्ष यानी कि वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो आपका ये राइट आंसर हो जाएगा vice president of A I B A I I B, ठीक है। इसकी जानकारी एआईआईबी की तरफ से दिया गया था और आपका दरअसल एआईआईबी के संस्थापक देशों में भारत भी शामिल है, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा vice president of AIIB, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ने इससे पहले आप लोगों को बताते चलें कि जो फर्स्ट फेज का SSC mts का जो एग्जाम हुआ था आपका 2 मई से लेकर 29 मई तक, ठीक है, 2 मई से लेकर 29 मई तक आपका कुल लगभग 1000 प्लस प्रश्न, प्रश्न पूछे गए थे। तो उन सभी को एक साथ कंबाइन करके एक्स्ट्रा फैक्ट सहित पीडीएफ को तैयार कर दिया गया है।
जो कि आपके आगामी एसएससी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और सेकंड फेज का जो SSC mts का एग्जाम चल रहा है उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये मात्र बीस रुपए के न्यूनतम शुल्क पर से प्राप्त कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको सामने दिया गया है, साथ ही साथ लिंक भी आपको प्रोवाइड कराया गया है जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। तो आप लोग जाकर वहां से एक बार परचेज कर लीजिएगा। ये जो पीडीएफ है आपके सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट है, साथ साथ SSC mts का जो एग्जाम चल रहा है उसके लिए तो अति महत्वपूर्ण है, ठीक है। अभी तक उनचालीस शिफ्ट में आपका एग्जाम कंडक्ट हुआ था, आज को मिला दे तो प्लस तीन शिफ्ट और बढ़ जाएंगे, ठीक है। लगभग बयालीस शिफ्टों का जो पीडीएफ है आपको एक साथ कंबाइंड रूप से मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि farm act repealed how many laws, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, तो आपको बता दें कि, ए, कि how many laws, तो इसका राइट आंसर आपका क्या था, थ्री, ठीक है। थ्री राइट आंसर था। These are three आपका फर्स्ट वन था the farmer agreement on price assurance and farm service act 2020 and दूसरा था आपका the farmers produce trade and commerce and तीसरा था आपका the essential commodities, ठीक है। तो ये तीन लॉज आपका फार्म एक्ट से संबंधित था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि आधार दर एक बैंक की न्यूनतम ब्याज दर है जिसके नीचे उधार नहीं दे सकता है सिवाय आरबीआई के द्वारा अनुमानित दिए गए कुछ मामलों में, ठीक है। उस दर को दोस्तों आपका क्या कहते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ठीक है। तो आपको बता दें कि इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा वो आपका रेपो रेट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन में repo rate, reverse repo rate, bank rate, base rate दिया गया था, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, रेपो रेट हो जाएगा, ठीक है। इसके साथ ही साथ ये क्वेश्चन घुमाकर भी आपसे पूछा, ए, पूछ दिया जा सकता है कि आधार दर एक बैंक की न्यूनतम ब्याज दर है जिसके नीचे उधार नहीं दे सकता है सिवाय किसके, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका आरबीआई हो जाएगा अगर नेक्स्ट में आपका इस तरह का प्रश्न आपसे पूछ दिया जाए तब, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जो कच्छ का जो रन है कम्स अंडर विच कैटेगरी, ठीक है। कौन से कैटेगरी से दोस्तों आपका क्या है, ये आपका कच्छ का रन संबंधित है, coastal plains, eastern Ghat, northern plains and western Ghat, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है आपका कोस्टल प्लेन्स, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो बेरोजगारी, बेरोजगारी दर का सूत्र क्या होता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो बेरोजगारी दर के प्रतिशत की जो गणना है बेरोजगार व्यक्तियों बट्टा कुल श्रम बल इंटू सौ के रूप में किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन में अपना देख लीजिएगा आपका किस प्रकार करके ऑप्शन है जो कि दिया गया था, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो दिया गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा जो नृत्य है वो दोस्तों आपका राजस्थान से संबंधित था। ऑप्शन में आपका घूमर जो नृत्य है दिया गया था, तो बिल्कुल सौ परसेंट राइट आंसर है, ठीक है। घूमर के अलावा राजस्थान से संबंधित नृत्यों की हम लोग बात करेंगे तो कालबेलिया है, भावाई है, कच्ची घोड़ी है, गैर है, चारी है, कठपुतली है, चांग है, तेरह ताली इत्यादि आपका राजस्थान का ही लोक नृत्य है, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा घूमर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फाइव पॉइंट समवन नामक पुस्तक के लेखक हैं जो कि कौन है, ठीक है। तो फाइव पॉइंट समवन जो पुस्तक है आपको बताते चलें ये आपके चेतन भगत जी के द्वारा लिखा गया है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, चेतन भगत हो जाएगा। चेतन भगत भारतीय लेखक हैं और स्तंभकार हैं।
उन्होंने फाइव पॉइंट समवन दो हज़ार चार में लिखा था, उपन्यास इनका है, और उन्हें वर्ष 2010 में टाइम्स पत्रिका में दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में भी चित्रित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो भारत का ही, भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है वो राज्यसभा का सभापति होता है। तो वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? तो ये आपके जगदीप धनखड़ हैं, जो कि आपका 2022 में ही बने हैं जगदीप धनखड़ जी, ठीक है। 2022 में इन्हें बनाया गया है, मैंने चुनाव हुआ था तो उनमें आपके जीते हैं जगदीप धनखड़, ठीक है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? तो कैनबरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। कैनबरा दोस्तों आपका ऑस्ट्रेलिया का क्या है, राजधानी है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, कैनबरा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, उम्मीद योजना महिलाओं के लिए किस केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा में शुरू किया गया था? तो आपको बता दें इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, जम्मू कश्मीर आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो गुलामगिरी, ठीक है, गुलामगिरी पुस्तक किसने लिखी है? तो गुलामगिरी पुस्तक किसने लिखे हैं? तो इसका राइट आंसर आपका महात्मा ज्योतिबा फुले, ठीक है, महात्मा ज्योतिबा फुले इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा महात्मा ज्योतिबा फुले की बात करेंगे तो अठारह सौ तिहत्तर में समाज के दलित वर्ग, ठीक है, के लिए गुलामगिरी लिखा था और ताकि उन्हें जाति व्यवस्था के भेदभाव और उत्पीड़न का एहसास हो सके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, चीन की आधिकारिक भाषा कौन सी है? तो आपका मंदारिन, ठीक है, मंदारिन चीनी इसका आपका चीन का आधिकारिक भाषा है, तो राइट आंसर हो जाएगा। चीनी भाषा चीन देश की मुख्य भाषा और राजभाषा है, यह संसार में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है और यह चीन एवं पूर्वी एशिया के कुछ देशों में बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सा ग्रह है जो कि उल्टा दिशा में घूमता है, ठीक है, कौन सा ग्रह है जो कि उल्टा दिशा में घूमता है? तो आपको बता दें वेनस, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। सौर मंडल में जैसा कि आपको मालूम होगा आठ ग्रहों में से सात ग्रह यानी कि Mercury, Earth, Mars, Saturn, Jupiter, Uranus, Neptune पश्चिम से पूरब की ओर घूमता है, जबकि वीनस अकेला ऐसा ग्रह है जो कि पूरब से पश्चिम की ओर घूमता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो वर्ल्ड गेम्स 2022 पूछा गया था कि अमेरिका के किस शहर में आपका आयोजित हुआ था, ठीक है। वर्ल्ड गेम्स 2022 पूछा गया था कि अमेरिका के किस शहर में आपका आयोजित हुआ था, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपका हो जाएगा एरिना बर्मिंघम, ठीक है। एरिना बर्मिंघम में ये खेल दोस्तों आपका खेला गया था, ठीक है। यह आपका बहुउद्देशीय खेल स्थल है एरिना बर्मिंघम सिटी सेंटर के पास। यह इसके साथ ये वेन्यू 2022 राष्ट्रमंडल खेलों के लिए मुख्य इंडोर स्थल भी था, ठीक है। इससे पहले इस वेन्यू पर बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप भी हो चुका है, विश्व एथलेटिक्स इंडोर चैंपियनशिप हो चुका है, ऑल इंडिया ओपन जैसी बड़ी प्रतियोगिताओं का आयोजन हो चुका है। और आपका क्या हुआ है, वर्ल्ड गेम्स 2022 का भी आयोजन दोस्तों आपका यहीं पर हुआ है, ठीक है। ये आपका स्थित कहाँ पर पड़ता है, तो बर्मिंघम अलबामा संयुक्त राज्य अमेरिका का एक राज्य है, वहीं पर दोस्तों आपका ये पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका उम्मीद स्कीम से। तो उम्मीद स्कीम तो आपको बता दिए जम्मू और कश्मीर से संबंधित है, ग्रामीण आजीविका मिशन, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश में ग्रामीण महिलाओं की आकांक्षाओं को सहायता प्रदान कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो पूछा गया था कि 2023 में सुपर बॉल, सुपर बॉल कहाँ खेला जाने वाला है, इस तरह का कोई प्रश्न शायद आपसे पूछा गया था। ऑप्शन में आपका देश का नाम दिया गया था, पेरिस, फ्रांस, इस प्रकार करके। तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा इसका क्वेश्चन का आपका लैंग्वेज क्या था, ठीक है, या आंसर भी आपको मालूम होगा तो आपको बताइएगा क्या राइट आंसर हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो पूछा गया था एक आपका कि सबसे ज्यादा कोयला कौन से राज्य में प्रोड्यूस करता है। शायद क्वेश्चन आपका ये पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है जो कि कोयला का उत्पादन नहीं करता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। ऑप्शन तो मिल नहीं पाया है, तो आप लोग देख लीजिए सबसे ज्यादा कोयला का जो प्रोड्यूस करता है, उत्पादन करता है, वो आपका छत्तीसगढ़ करता है, लेकिन ठीक है छत्तीसगढ़ करता है तो आपका ये राइट आंसर हो जाएगा। हालांकि ये क्वेश्चन आपसे पूछा नहीं गया था, नॉलेज के लिए आप लोग याद रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था हम राष्ट्र को जगाने के लिए मरेंगे, ठीक है, यह नारा किसने दिया था, तो तो इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स आपका हो जाएगा बाघा जटिन, ठीक है, बाघा जटिन आपका राइट आंसर हो जाएगा। हम राष्ट्र को जगाने के लिए मरेंगे का नारा इन्हीं के द्वारा है जो कि दिया गया था, ठीक है। साथ ही साथ इसी प्रकार का एक मिलता जुलता जो नारा है वो आपका स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा भी दिया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन में बताइएगा बाघा जटिन ऑप्शन में था या आपका स्वामी विवेकानंद थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया यकृत से निकलने वाला रस को क्या कहते हैं, तो यकृत के द्वारा जो स्रावित पित्त रस पित्ताशय में संचित हो जाता है तो पित्त रस कहते हैं, ठीक है। घूमर नृत्य आपका किस राज्य का है, तो राजस्थान का है, ये क्वेश्चन हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उस्ताद अमजद अली खान किससे संबंधित है, तो उस्ताद जो अमजद अली जो खान है वो आपको बता दें सरोद वादक है, तो सरोद से संबंधित है। इसके अलावा उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्हें पद्म पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा ग्वालियर में संगीत के सनिया बंगस घराने की छठी पीढ़ी में जन्म लेने वाले अमजद अली खान संगीत विरासत में प्राप्त हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका उर्जित पटेल वर्तमान में किसके अध्यक्ष बनाए गए हैं, तो ये क्वेश्चन आपका हो चुका है। आरबीआई के पूर्व गवर्नर थे। इसके अलावा चेतन भगत का बुक, बुक आया था आपका फाइव पॉइंट ऑफ समूहन, तो ये क्वेश्चन भी हो चुका है। राज्यसभा का सभापति कौन है, तो उपराष्ट्रपति आपका राज्यसभा का सभापति ही होता है, तो ये भी क्वेश्चन आपका हो चुका है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि कौन सा जो द्रव है यकृत के द्वारा बनाया और छोड़ा जा सकता है और पित्ताशय की थैली में जमा हो जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऊपर वाला ही था, क्वेश्चन का लैंग्वेज मिल गया था, तो उसका पित्त आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। पित्त एक तरल पदार्थ है जो कि यकृत के द्वारा बनाया जाता है, छोड़ा जाता है, पित्ताशय की थैली में आपका जमा हो जाता है, पित्त पाचन में मदद करता है, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चन आपके आज के थर्ड शिफ्ट में पूछे गए थे, ठीक है। इसके अलावा और कोई क्वेश्चन पूछा गया था, पूर्विडा शैली से संबंधित कोई क्वेश्चन पूछा गया था तो बताइएगा क्या पूछा गया था, ठीक है।
इसके अलावा एक आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से भी संबंधित कोई प्रश्न आपको शायद देखने को मिला था। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के बारे में बताएं तो the force exerted by the charged charged body on another charge और uncharged body is known as electrostatic force. तो बताइएगा क्या प्रश्न आपका देखने को इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से आपका मिला था, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, आओ जो भी क्वेश्चन छूट गए होंगे एक दो, उसको हम लोग पीडीएफ में शामिल करने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट के वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।